हेलो, मेरा नाम है डॉक्टर अरुण और मैं आपको बताऊंगा आपका वेट कैसे रिड्यूस करना है, ठीक है। ये बहुत लोग, लोगों को ऐसा लगता है कि ये कोई रॉकेट साइंस है, वेट कम करना है, ठीक है। बट ये कोई रॉकेट साइंस है नहीं। आपको बिल्कुल एकदम आसान भाषा में मैं समझाता हूँ कि आप कैसे अपना वेट रिड्यूस कर सकते हैं। मैं मेरा खुद का एग्जांपल देता हूँ। मेरा सेवेंटी टू, सेवेंटी थ्री था वेट, अब सिक्सटी फाइव है। और मैं क्या करता हूँ, वेरी बेसिक वेरी सिंपल। अब इसमें ये है ना, आपको एक बात समझनी है, जैसे कि you know लोग जब सोचते हैं वेट रिड्यूस करने के बारे में तो उनको लगता है कि बहुत सारा एक्सरसाइज करना पड़ेगा या फिर डैश डाइटिंग करना पड़ेगा, फास्टिंग करना पड़ेगा। ऐसे इसमें से कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सबसे पहले ये आपको बात, ये बात आपको सबसे पहले समझना है कि आपको ना फास्टिंग करना है, ना आपको एक्सरसाइज तो ठीक है करना है, लेकिन देखिए वेट रिडक्शन में 80% डाइट है, एटी परसेंट डाइट और ट्वेंटी परसेंट एक्सरसाइज होता है। तो एक्सरसाइज तो करें definitely, it's it's very helpful, but diet जो है ना ये इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। जो आदतें होती हैं अपनी, जो जो डे टू डे एग्जांपल देता हूँ मैं, शुगरी ड्रिंक, शक्कर में आ, क्या बोलते हैं, शक्कर में नहीं, चाय में जो शक्कर होता है, हाँ <laughs> कुछ लोग होंगे जो शक्कर में पानी मिला के चाय बनाते होंगे, तो दैट्स आल्सो प्रॉब्लम कि शक्कर को कम करें चाय में, हाँ, बिल्कुल बिल्कुल एकदम कम करें, या फिर कोक है, चिप्स है, उसको बैन करें। तो जब मैंने वेट रिडक्श वेट रिड्यूस करना चालू किया तो सबसे पहले कि मैंने जो चीनी है, शक्कर है, उसको उस पर बैन लगा दिया घर में, नहीं खरीदना है, चिप्स नहीं खरीदना है, कोक नहीं खरीदना है, ठीक है। और जो खाना खाते हैं आप डेली, आप पहले आप काउंट करें कि आप कितना खाना खाते हैं। नाश्ता, ब्रेकफास्ट है आपका, आफ्टरनून मील और नाइट टाइम का जो मील है, जितना खाते हैं ना उसमें से ट्वेंटी फाइव परसेंट निकाल के रखें। यानी कि खाना खाने चालू करने के पहले जो प्लेट में है उसमें से ट्वेंटी फाइव परसेंट निकाल के रखें, स्पेशली रोटी, राइस जो है उसको आप निकाल के रखें। और देखिए पाँच से छः महीने में आपका वेट जो है धीरे धीरे घटना चालू हो जाएगा। क्योंकि क्या होता है, वेट जो बढ़ता है किसी भी इंसान का, ठीक है, वैरायटी ऑफ रीजंस है, it's all about your mental power, your ability to control your your eating habits, that's very important, ठीक है। जब अभी एक और एक एग्जांपल देता हूँ मैं, आपके घर में जो डस्टबिन है, ठीक है, आप उसमें जितना डालेंगे उतना भर जाएगा वो। अपने बॉडी को treat it like a dustbin, हम्म? जितना कम खाएँगे उतना उसका वेट उसमें कम होगा। क्लियर सिंपल मैथमेटिक्स है, इसमें इसमें कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है। तो कैसे, अब मैं फिर से समराइज़ करता हूँ आपको। जो अगर वेट रिड्यूस करना है ना, सबसे पहले जो ये कोक, चिप्स, चीनी, शक्कर जो भी है उस पर बैन लगाइए, बैन घर में, ठीक है। कम से कम शुगरी ड्रिंक्स, जूस जो है वो सब कम करें, नंबर वन। दूसरा जो है, आप जो भी आपका जो खाना खाते हैं आप, प्लेट है आपका, ब्रेकफास्ट का प्लेट है या फिर लंच और डिनर का जो प्लेट है, वो प्लेट में से 25% निकाल के रखें हाथ से, स्पेशली राइस, चावल, जो कार्बोहाइड्रेट रिच जो फूड होता है उसको आप 25%। और, और भी है जैसे कि सॉल्ट है, ठीक है, वो तो आपको कम करना पड़ेगा अपने डाइट में। सॉल्ट, ऑयली फूड जो है, ऑयल को आप अवॉइड करें, वेरी इंपॉर्टेंट ऑयली फूड। देखिए पिज़्ज़ा खाना है, बर्गर खाना है आपको, ऑयली रेस्टोरेंट का ऑयली फूड अच्छा लगता है, दो हफ्ते में एक बार खाएं, पर हफ्ते में तीन बार चार बार अगर खा रहे हैं तो you are inviting heart attack basically. तो दो हफ्ते में एक बार कोई भी रेस्टोरेंट में जाके कुछ भी खाएं, कितना भी ऑयली हो, डजेंट मैटर, दो हफ्ते में एक बार, ठीक है। दो सौ तीन, दो से तीन हफ्ते में एक बार is okay. तो और उसके साथ में जो है, देखिए this is eighty percent of your weight reduction और ट्वेंटी परसेंट आपका एक्सरसाइज है। ब्रिस्क वॉकिंग कर सकते हैं आप, स्मॉल जॉगिंग कर सकते हैं, ओके। तो मेन जो है आपका वेट रिडक्शन में मेन है आपका डाइट, शुगरी जो है, शुगर वो उस पर बैन लगाएँ, अपने जो प्लेट है लंच या फिर मील प्लेट है उसमें से ट्वेंटी फाइव परसेंट निकाल के रखें, कम से कम खाएं, और then rest of the thing is exercise, ठीक है। अगर आप इसको फॉलो करेंगे तो आपको वेट डेफिनेटली रिड्यूस होगा। ऐसा नहीं है कि मैं अभी फास्टिंग करूंगा और मैं दो हफ्ते में मेरा वेट रिड्यूस, ऐसा नहीं होता है। इसके चार से पाँच महीना लगेगा आपको, धीरे धीरे वेट रिड्यूस होगा। बॉडी को भी पता नहीं चलना चाहिए कि आपने जो है अपना डाइट रिड्यूस कर लिया है, कार्बोहाइड्रेट का इंटेक, शुगर का इंटेक आपने कम कर लिया है। तो you know अपने बॉडी को भी पता नहीं चलना चाहिए, बट लॉन्ग टर्म में दो से तीन चार महीने में धीरे धीरे आपका वेट कम हो जाएगा, ठीक है, ध्यान में रखिए।